कि ऑफर कुछ चीजों से बिल्कुल अलग होता है कि कुछ चीजों से ऑफर बिल्कुल अलग होता है कि इन्विटेशन टू ओफर अलग होता है कि इसका मतलब है कि तुम लोग मुवी देखे होगे बहुत सारा एक मुवी है जो तुम लोग सब देखाऊगा वेलकुम अक्षे कुमार का ठीक है उसमें मजनु भाई का एक पेंटिंग होता है कि मजनु भाई का एक पेंटिंग होता है मजनु भाई जितना अच्छा तो नहीं बना पारें लेकिन ट्राइब करना है थिक है उस पेंटिंग में एक गधा घोड़े के उपर खड़ा ओगाल मिया वहाँ पर कैसे विक रहा था वो समान कैसे विक रहा था क्षिक्मार कैसे लिश आधर समान लिए इस पेंटिंग को भाया एक हतोड़ा था उसके हाथ में ठीक है कि यह कैसा टाइप का सेल होता है कि एक बंदा एक बंदा अपने हाथ में हतोड़ा रखे और वो बोलेगा यह पेंटिंग पेश किया जा रहा है लूबि है में बहुत सारे लोग के ओटियंज में बैठे होना कि सबके हाथ में कि एक बूर्ट होता है कि तिसमें प्राइस हो और यह जो painting है इसका बेस क्वानों यह प्रadıgl की इन थीरव में इस करके बोली बढ़ते चाथब भी इस चीज को इंग्लिश में क्या बोते को बता सकता है यह पुड़ा प्रोसेसि सो कि जसमें बोली लगाया जाता है लास्ते ही प्राइस फिक्स होता है और जो बंदा रहता है वह फोटारा मार के उतक्रेवल प्रैस फ्राइस फोल फाथ कि ₹ पांच सेजार एक पांच हजार दो पांच हजार ने तक हैमर बैरी अियोद आयुप्शन और है इसे क्या कहते हैं यह है ओक्षन से यहाँ पर बताओ यहाँ पर नॉर्मली कौन होता है ओफर कौन होता है जो ओफर करता है और एक्सेप्टर कौन होता है करता है यहां पर यह बंदा जो है इसका पेंटिंग किया इसका मजनू भाइए यह बंदा का काम है हम इस पेंटिंग को बिक्वाइए इसका के लिए यहाथ में हतोड़ा लेके पब्लिक को बुला के चालू हो जाए अभी ऑफर का काम होता है ना कि प्राइस कितना है सेक्टर है नॉर्मली उपर वाले केस में बंटी बोला था ने कि दस हजार में ये फोन लो लेकिन यहां पर ओफरर बोलता है जिनको खरीदना उंको ओफरर किसको बोलता है ओफरी को तुम लोग एक प्राइस बताओiran नॉर्मली बात को धयान से सुनना जब ओफर होता है उस में ओफर करने वाला ही दाम बता देता है कि भाई हम इतना में कॉंट्रैक्ट करेंगे ओफर करने वाला ही दाम बता देता है कि जो हम इतने में कॉंट्रैक्ट करेंगे पक इन्विटेशन टू ऑफर जैसे की ऑक्षन से यहाँ पे ऑफरर दान नहीं बताता है यहाँ पे रख दिता है ऑफरी के हाथ में कि तुम लोग बोली लगाओ जो सबसे ज्यादा बोली होगा हम उसको यह समान बेचेंगे अलग चीज हो गया ना ऑफर में क्या है ऑफर का अधंक्ते का इसेंशलत है ना कि भाई कोफर में वोफर को इसके बारे में पता चलना चाहिए लीगल रिलेशन होना चाहिए कंसेंट होना चाहिए कंदीशनल हो सकता ही कुछ था ना पट इन्विटेशन को अपर में यह सारा चीज नहीं हो इस बहुत एप पिए इन्विट यहां पर यह उपर कर रहा है क्या यह बंदा यह बोल रहा है क्या इतना तीन हजार रुपया में ले लो यह तो बोल रहा है तीन हजार रुपय से पाटी को शुरू करो तीन हजार उपय से हम इसको बशना शुरू करेंगे, आप लोग लेंगे कितना में, यहाँ पे जो बंदा invitation दे रहा है, जो बंदा invitation दे रहा है, वो तो invite कर रहा है लोगों को आकर ऑफर करने के लिए क्या बोल रहा है कि आईए आप बताई आप कितना मिलें यहां पे इन्विटेशन भेजा जा रहा है लोगों को यह बताते हुए कि हाँ हम अपने समान को बेच रहे हैं आइं बिलिंग तू सेल माई आसेट जो भी इसमें इंट्रेस्टेड है यह तो इन्विटेशन और एक फोड़ी बीज देगा नॉर्मली क्या होता नॉर्मली देखा जाए नॉर्मली ओफर होता है उसको एक्सेप्ट करते हैं और क्या बन जाता हो प्रॉमिस बन जाता है यहां थोड़ा अलग यहां क्या सीन है invitation to offer में पहले हम invitation to offer दिये कि हम invite करें लोगों को कि आके आप लोग offer करेंगे जो खरीदेगा जो बायर वही offer करेगा कि हमको इस rate में खरीदना है और हम accept करेंगे तब जाके यह contract बनेगा अरे यह गड़बर चीज नहीं है थोड़ा अलग चीज नहीं है यहां यहां पे तीन स्टेप पहले हम इंवाइट किये फिर मेरा बायर लोग ओफर किया कि वो लोग इतना में खरीदना चाहता है फिर हम एक्सेप्ट किये और लाश्ट में अलग है ना ओफर से छोटा सा डिफरेंश है लेकिन लियान अपना बड़ा ज़रू है बात करते हैं इसको एक्सेप्ट करेंगे वह एक्सेप्ट करेंगे हम लोग का वो कॉंट्रैक्ट बन जाएगा वेराज एन इंविटेशन तो एन ओफर वो तो सिर्फ ओफर को सेर्क्यूलेट करता है लोगों को बुलाता है कि भाई आओ मेरा समान खरीदो आओ मेरा समान खरीदो एक ओफर एक ओफर एक से पहले होता है ठीक है देखो यहाँ पर यहां पर ओफर जसे पहले इसके पहले कुछ नहीं ता सबसे पहले उफर हुआ उसको एकसेट किये वह पर यहां सेकंड केस में इंविटेशन पूर एक्सेप्टेंस से पहले ओफर है और और से पहले इंविटेशन टू ओपर इस बारे मैं मुलों का बार हो चुका है एकसेप्टेंस ओफ एन ओफर रिजल्ट्स इंटू आ बाइंडिंग कॉंट्राइट जैसे ही ओफर को एकसेट करते हैं कॉंट्राइट बन जाता है रिक्म ओफर को एकसेट किये इनविटेशन टू आफर को एकसेप्ट करने पर पहले वह उफर बनेगा फिर उसको उस ओफर को एकसेट करने serpcketे पर वह ओँट्राइट बनेगा उसके कि भाई या हमको ऑफर समझ में आगे है क्या हो कि इंविटेशन को ऑफर में आप बता रहे हैं कि लोग को हम इंवाइट करेंगे कि आओ मेरे समान को कितना में खरीदेगा बताओ बट एक्जाम में थोड़ा मुश्किल होगा दोनों को डिफरेंशियेट करना कोई ट्रिक बत अगर उसका इरादा है कि तुरंट एक्सेप्टेंस लेएं तो वह उपर जैसे कि बंटी का इरादा थकी का पहले हैं वह और अगर उसका इरादा है कि बदले में हम कुछ और करें एक्सेप्टेंस के बजाए तो वो इंविटेशन तो ओकर है तो तुम लोग को हम ले के चलते हैं पच्पन वाले दुनिया ठीक है फॉर्स्ट अफॉल तुम लोग यह चार पॉइंट पताओ चार पॉइंट के डिफिर्सेंस में किसी में डाउट है रीट नतने बताओ अठै hizo दूनियुड बताओ कि अखैज एक्षच का बनागैनlara市ारी फाइरी अजय। वीव नातने उपिपरोग प्उ़ग यह चार वापन ह nessुरक को भी व लुड़ा खाल में कि राओंच़्ट खाली औरुध था ऐलन सबल दूस्एर सब्सेशन पलिड़क? से केंड़ को नहीं चीज़ को बता शर्थ प्लस अक्सप्टेंटस इस अफरेस्घ से सब्सक्तार होका में ज पहले होगा इंविटेशन पर फिर होगा एकस्टेंटस प्लस इसेस्ट अक्सप्तेंटस अब कि यही बात को इंगलिश में लिग दिया है कि नॉर्मली और इस बिफोर एक्सेप्टेंस बट इन केस ऑफ इन्विटेशन तो ऑफर इट इस बिफोर डेफिनेट ऑफर एक प्रॉपर ऑफर होने से पहले लोगों को इन्वाइट तो करना पड़ेगा ताकि वो ऑफर में कनवर्ट हो सकती है दूसरा डाउट है पॉइंट नमबर फूर बड़ा इंपोर्टेंट इसमें डाउट नहीं रखना है भाईया एक्जाम में हमको कैसे समझ में आएगा कि यह कॉंट्रैक्ट नॉर्मल है या फिर इन्विटेशन टू ऑफर वाज़ा है सिंप्ली देखेंगे ऑफर है क्या इस ऑफर के लिए हमको इन्विटेशन भेजना पड़ा या फिर क्या हम पहले इन्वाइट किये हैं अगर हाँ तो यह इन्विटेशन टू अगर नहीं स उसके बाद ऑफर किये करेंगे उसके बाद हो एक्सेप्ट होके पॉन्ट्रैक्ट में बदलेगा यह इन्विटेशन को ओफर कहीं साथ है सिंप्ल अब बताओ कोई डाउट जो बच्चों को डाउट था क्लियर हुआ कि दो सुप्रिती तेरा डाउट क्लियर हुआ अब हम लोग पुछ एक्जांकल्स का बाद करते हैं कि तुम लोग में से आई होब सबका रिजिस्ट्रेशन हो गया होगा इसी आई में रिजिस्ट्रेशन करना पड़ता है जिसके बाद बुक्स आता है तेक्ट आउनलाइन इसको रिजिस्टर करते हैं एससपी पोटल से 9200 लुप्या लगता है यह करना जरूरी है जब तुम लोग रिजिस्टर किया होगा साथ में प्रोस्पेक्टर साथ अधा यह प्रोस्पेक्टर क्या है देखो नॉर्मल्ली हम बता रहें तुम लोग हम लेके जाने वाले से 11-12 में 11-12 में तुम लोग एक चाप्टर पढ़ाता शेर्स कि बहिए जो कंपनी होता है वह अपने कैपिटल का छोटा-छोटा हिस्सा करके लोगों में बाट देता है क्योंकि उसको पैसा का जरुवत है और उस चीज़ को बोलते हैं शेर्स अब आते थोड़ा रियालिटी में भाई तुम में से कोई भी तुम में से कोई भी किसी कंपनी का शेर क क्यों खरीदेगा ? क्यों खरीदेगा ? क्या इरादा होता हुथ खरीदने का शेर को ताकि तुम्हारा क्या हूच演 भी मार्किट में पैसा लगाते हैं ताकि प्रॉफिट हो डिविडेंड मृ अ कि एकनॉमिक बैपेट है तो तुम क्या गांत लगाता है क्या आप बंद करके के ऐसे बोलता है कि जिसमें मेरा उगली रुकेगा आख खुलने के बाद वह कंपनी पर हम पैसा लगाएंगे नहीं तो उस कंपनी का रिसर्च करण पास्ट परफॉर्मेंस देखता है देखता है कि उसका ओनर कौन है क्या है नहीं है और कंपनी शेर इशू करने से पहले ही ख चीज़ को एक डॉक्यूमेंट में लिखके बाट जिसको उननों पॉलता है कि आओ मेरा शेर खरी दो कंपनी क्या बोल रहा है इंवाइट कर रहा है कि आओ मेरा शेर खरीदो याद करो हम लोग पहले एप्लिकेशन का पैसा देते थे थे फिर वोब बोलता था ता ना किसको अलोट करेगा नहीं करेगा मतलब वो लोग फ्रोस्पेक्टस देता है और लोगों को invite करता है कि आओ शेयर करें कि यह first step होता है second step में हम लोग application देते हैं फिर वो लोग को जिसको मन करता है वो लोग उसको यहां पर इंविटेशन हुआ कि नहीं एक दम भाईया यहां पर इंविटेशन हुआ है देखे सबसे पहला स्टेप है प्रोस्पेक्टर्स बना के इंविटेशन दे रहे हैं लोगों को कि आओ पैसा लगाओ फिर लोग अप्लिकेशन बेशते हैं फिर मेरा मन जिसको हम अलॉट करें यह किसका एक्जैम्पल हो गया इंविटेशन टू ओफर का है कि नहीं इंविटेशन टू ओफर में क्या सिखाएं कि लोगों को इंवाइट किया जाए प्रोस्पेक्टर्स इश शेर्स थरी दो गैरिंटी नहीं है कि वो लोग पैसा देगा तो हम शेर्स देंगे ही देंगे मेरा मर्जी हम किसको अलॉट करेंगे पहले हम इंवाइट करते हैं फिर वो लोग अप्लिकेशन देता है फिर हम अलॉट करते हैं मेरे मर्जी से देखो पहले इंविटेशन अभी तो इस चीज के बारे में सीखें अच्छ भाई यह Harris वर्सेस निकर्सन अब क्या बलें बहुत बार क्या होता है लॉग के दुनिया में हम लोग के के स्टड़ी रिफर कराने को कुछता रहे औक्शन से मतलब हम बोलते जाके Harris वर्सेस निकर्सन का जो के स्टड़ी है वो देख समझ आए इसी लिए के स्ट्रा मार्क्स लिए लिखने पे अच्छा इंप्रेशन वनेगा तो कुछ के स्टड़ी को हम लोग टाइम याद करते है ओके फिर डिस्प्ले ऑफ गुड्स फॉर सेलिंग शॉप बिंडूर्स हम लोग जब किसी दुकान के बाहर से पार होते हैं दिक्टे की समान लगा हुआ हम लोग जाके बोते हैं सर्ड ये कितने का है भाई वो दुकान के बाहर क्यों लगाया ताकि लोग आके दाम पूछे दुकान के बाहर समान लगाने का मतलब है कि लोग आकर दाम पूछेंगे ये भी तो हम इन्वाइट कर रहे हैं एक तरीके से लोगों को लोगों को इन्वाइट कर रहे हैं कि आओ मेरा समान खरीदो आओ ओफर करो कि तुम लोगों खरीदने का मन है ये भी तो कि हमको कोई पूछा सब्सक्राइब क्या करते हैं प्राइस को ना एक पेपर में हर चीज का मॉनिटर इतना यह इतना यह इतना करके लिखते इस चीज़ को बोलते हैं कोटेशन यह क्या है यह हम इंवाइट कर रहे हैं कि आव मेरे से पर्चेस करो बहुत बार देखते हैं हम लोग यह पेपर लेकर जाते हैं बोलते हैं सर मेरे को पैटीस हजार वाला लाक्टॉप चाहिए वो लोग हम लोग को कैसे अट्राक्ट किया इंवाइट करके न वो लोग इंवाइट किया हम लोग आफर किये कि हाँ भई बेचो हमको चलो वो लोग एट्सेप्ट किया और फिर कॉन्ट्रैक्ट दुआ फिर हमको समान मिलेगा येस हैं जब इंपोर्ट करतेगो कोटेशन का सीम क्या होता है नहां तुम बतारे हैं जैसे हम अभी तुम लोग जब स्पैसली का बच्छा दो पढ़ाई करेगा तो थी जैसे की मानो एक प्टरी है तरी में एक मशीन लगवान है उस मशीन का मेरे स्टेट में दस सेलर है तो हम दस का दसों को बोलेंगे कि भाई अपना पूटेशन भेजो वो लोग अपना अपना दाम भेजेगा हम दसों सेलर को कंप्यर करेंगे अच्छा ये इतना में बेचता है ये इतना हम लेज आ है उसके बाद हम decision पूटेशन ऐसा होता है कि हम को जब कंप्यर करना होता है कि इसका सवाल करी है पाट करते हैं और लाप्स कब करता है और पार कब होता है और खतम कब अच्छी के और लाप्स मतलब और पार कब होता है कब वो और इंबैलिट हो कि इस चीज का एक छोटा सा जहलब हम लोग देखें कि इसलिए करा सब्सक्राइब कि अच्छी को और इच्छी से संधाते हैं तो यह हो तुम मानो मिश्टर एं मिश्टर एं मिश्टर एं एक फैक्टरी में मैनेजर इसका जिम्मेदारी है एक टीन करोड का मशीन लगएं बुटा मोटी टीन करोड में वो मशीन आगए तो क्या ज़रूरी यह तीन करोड का ही होगो सकता है कहीं ज्यादा मिले करहीं कम इसके सामने दस सेलर हैं इसके स्टेट में जो वह वाला मशीन बेचते हैं यह दसों को कॉल करके बुलेगा अपना कोटेशन बेचा दसों क्या करेंगे एक पेपर में कि इस मशीन का दाम लिखके भेजएंगे कोई बुलेगा एक करो गूलेगा सात करो तो यह फिर रिसर्च करेगा कि कौन सा मशीन इसके लिए सेलर इसके लिये बेस्ट है अलग-अलग मेजर्स पे तुम लोग आगे जाके सीखेगा और फिर सेलेक्ट करेगा कि हाँ इसका कोट इन्वाइट करने का तरीका है की यह सते मशीन दीजिए आईए हमसे यह मशीन दीजिए समझ आया है कि अब अपन आगे बहुत है टाक्टु आ कोई भाई याइट ऑपर लाप्स कब करता है खतम कब होता है पार कब लेपकाट का बिलियन देश कि 23 अप्टूर से 26 अप्टूर वड़ा सुने इस बारे में अगर विए इसमें क्या बोलता है तेईस से 26 अप्टूर यानि कि ना तेईस से पहले वो डिस्काउंट मिलेगा ना 26 के बाद वो डिस्काउंट मिलेगा अगर डिस्काउंट चाहिए यह जो स्टिप्यूलेटे टाइम आपको हमने पताया है इस टाइम के अंदर समान को खरीद लो ठीक है तो ओफर लैप्स कर जाएगा 26 के बाद क्या हम खरीद पाएंगे नहीं 26 और इस बीश हम खरीद सकते हैं उसके बाद हम नहीं खरीद सकते हैं। ऑफर लैप्स कर जाता है छता मुझा तो बहुत बार ताइम बता देता है स्टिप्पूलेट कर देता है तो बहुत बारिजनेबल टाइम में हमको जो भी बच्चा मेरे नहीं क्लास करना पर एक reasonable time होना चाहिए अब कोई बच्चा एक्जाम से दस दिन पहले आके बोल रहा भाई या डेमो दीजिए पॉसिबल है बताओ पॉसिबल है नहीं क्यों चुकि भाईया reasonable time हो गया है पार reasonable time मतलब वाजब time reasonable time मतलब वाजब time जो time देखे लगे हैं ठीक है ओके हर जगह का reasonable time अलग होता है तुशन के case में अलग होता है ठीक है फॉर एक्जामपल मानो किसी ने offer किया कि मेरा पपी खरीद ठीक है पपी फुट्टे का चोटा बच्चा वो खरीद लो एंड तुम जा रहे हो साथ महना वाण कि हा भाई अप पपी नहीं रहा साथ महना बाद आ रहा है reasonable time पार reasonable time क्या पहला एक दो महना आवा यार साथ महना बाद आ कि बोलो पपी चाहिए वो पपी रहेगा क्या ठीक है जा फिर मानो एक आदमी है थीक ऐ रोनाल्डउ रोनेंडडउ आफर करता है किसी ट्लब को कि हम आते लिए फुट्बॉवर के다 क्लब तीन साल बाद नाटे रिटाय्र होने वाला है वह कैसे खेलेगा ने खेलेगा है reasonable time PK हो गया है तो इस चीज को समझना हम लोग का कॉमन सेंस करने बराबर है बता देता है रिजनेबल अपना बुद्धी लगाना है बात करते हैं बहुत बार ओफर करने पर ऑफर ही जो है उसको एक्सेप्ट नहीं करता प्रिस्क्राइब्ड मैनर में जैसे कि हम इलों का केश कि वैन ऑफर थीक है मैंने ऑफर किया कि मेरे से आकर क्यूशन की मानों तुम ने एक्सेप्टेंस तो हम किसका एकसेप्टेंस हो वाट्चे अगर हमको एकसेप्टेंस दिना है वople दूओ doctor evolve चलेगा नहीं Penis cricket होने का पेस्ट्राइड मैनर ओफर ना फिक्स कर देता है ओफर रफिक्स कर देता है कि भाई मेरे ओफर को तुमको अगर एकसेप्ट करना है तो वोट्सपट मेसेज करूँ नहीं तो हम ओफर को एकसेप्ट नहीं माला कि कैं थर्ड वेंदा ओफर विकम्स इल्लीगल आफ्टर रेट इसमेड बताओ तो यह कौन सा कॉंट्रेक्ट बन जाएगा अगर कलको एक्सेप्ट होता था अगर हम ओफर किये हैं तुम एक्सेप्ट किया कॉंट्रेक्ट था लेकिन अच्छानक से दू दिन बाद इल्लीगल हो गया यह कौन सा कॉंट्रेक्ट इस कॉंट्रेक्ट के एक्जाम्पल है यहां पर कोई अग्रीब पार्टी नहीं है कोई अग्रीब पार्टी नहीं है वॉइडबल कॉंट्रेक्ट में अग्रीब पार्टी दुखी पार्टी होना जरूरी है कोई धोका नहीं एक नया टाइप पर सिग्रेट आया जिसको लोग बोलते हैं उसमें अपना कुछ-कुछ करो और वो एक बार खरीदें लंबा टाइम के लिए चिनता करता इसके कारण गवर्मेंट का जो और इजनल सिग्रेट से रेमेन्यों मिलता था टैक्स मिलता था वो फिरने लगा गवर अभी क्या हो जो बन तो हो गया एक यहां पर खतम नहीं हुआ मानो हम लोग का कॉंट्रैक्ट हुआ था कि हम तुमको तीन कार्टून इसिग्रेट देंगे क्या आप हुम दे सकते हैं बताओ लीगल चीज तुमको दे सकते हैं ऑफर किये थी कि तुमको तीन डबाबा है कि आई विल टीच यू पेस्टू कि लेकिन लोगडाउन लग गया प्रच्छा अब आगे पढ़ा सकते हैं नहीं तो ओफर वेर दा ओफर बिकम से लिगल अपनर इसमेड मेरे ओफर करने के बाद अगर वह हो एंड हो गया अब वो ओफर वाले हुआ है खीक है भीया नो चौथा बेंदा ओफरर रिवोग मतलब कैंसेल करता अपने ओफर के रिवोग जो है लीगल वर्ड है रिवोग का मतलब कैंसेल बहुत बार होता है ओफरर कैंसेल कर देता है मानो हम और रखी कि जो बंदा कि अच्छा पानी लाटे लेगा उसको हम तीन अजार उपर हम अपने उपाक के सब्सक्राइब करते हैं तभी कैंसेल कर सकते हैं आगे भी पढ़ेंगे हम लोग ऑफर ऑफरर तभी कैंसेल कर सकता है अगर वह एक्सेट नहीं हुआ और जैसे ही एक्सेप्ट होता हुँ तुरंट प्रॉमिस बन जाता है ऑफरर के हाथ से चल गया बंटी बुला बबली को दस हजार में फोन खरीक जब तक बबली हाल ही बुलेगी बंटी ऑफर कैंसल कर सकता है एक बबली हाँ बोली अब बंटी अपने जबान से लिशे में दिस इस दा कॉंटर ओफर बाइद ओफरी याद करो हम लोग सबसी मंटी गए सबसी खरीटने के लिए वो बोला तीस रुपया आलो हमने कहां 25 में देना है तो दो काउंटर ओफर हो गया तो जो ओरीजिनल ओफर 30 रुपया वाला वह बैलिट है क्या ओरीजिनल ओपर 30 रु अच्छा बहुत बाड़ ओफर के कंडिशन्स होते हैं अगर उसको फुल्फिल ना करें तो फुल्फिल लैक्स हो जाता है इतना सारा ओफर होता है ना पौर एक्जाम्पल मानों एमेजान पॉपर है गूबल पेस से पाच हजार का पेमेंट करो कूपन मिलेगा उस कूपन क अब मानों तो फुल्फिल्मेंट नहीं किया कंडिशन का कंडिशन था ना कूपन को यूज करिए इतना दिन में तभी हमेजान उपर यहां पे अगर आप कूपन को स्क्रैच्च नहीं करेंगे तो ऑफर नाप्स कर जाएगी एंड हो जाएग और लास्ट वाल तो सबसे फन सब्सक्राइब तो अगर कोई भी पार्टी इधर आपकी इस दोनों में से आपर या फिर आपरी में से कोई भी पागल हो जाए मर जाए तो वह आपर लाप्स हो कि फिर से एक पर फटा-फट कहला भाईया विग विजनेबल टाइम के अंदर या फिर स्टिपुलेटे टाइम के अंदर अगर हां नहीं बूल रहा है एक्सेप्ट नहीं कर रहा है ऑफर लैप्स हो दूसरा भाईया हम लोग का क्लासेस आरसी का आप बोले वाट्साप एक् कर दिया है फिर आप बताएं कि ऑफर कर दिया है एक्सेप्टेंस से पहले फिर बताएं आलू जो है तीस के बज़ए पच्छीस में मांग रहा काउंटर ओपर कर रहा तो और बताएं कुछ कंडिशन था जिसको फिल्फिल नहीं किये तो ऑफर लाक्स करता है और लास्ट मे कि अब पर सब कुछ है रीड करो किसी में भी डाउट दो डाउट नहीं है यो मिसस नहीं के गड़ने स्पीं गड़ने टेक बड़ पीड कालॉ कर दो कि आई हुँ कि अ की कि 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 साथ का साथ पॉइंट और लाप्स कब करता है रीड करो कोई डाउट है फुछो हर स्टूडेंट के लिए कि और सरे स्टूडेंट का अभी तर्क जवाब आया है डाउट क्लियर है वाई हो जो मेसेज करो लिखता है डाउट क्लियर नहीं है किसी में लिखता थे तो पुछो है विए डाउट है कि ठीक है कि चलो कि आगे ऑफर क्या होता है क्लिया है बंटी बोला मेरा कुन दस अजार में लिए एक्सेप्टेंस क्या हो है वेन दब परसंट टुवूम दब प्रपोजल इसमें हमारे केस में प्रपोजल किसको किये थे और फरी कौन थी बंटी या फिर बबली तो हूम वस दब प्रपोजल में एक्सेप्टर कौन होगा एक्सेप्टेंस कौन देगा भाईया बबली बंटी ने ओफर किया था बबली को कि मेरा फों दस अजार में लेलो बंटी ने ओफर किया अगर वह अपने मंजूरी को अपने एसेंट को दे दे प्रपोजल माना जाता है एक्सेप्ट हो गया है एक्सेप्टेंस का देफिनिशन वेन दब परसंट वूं तब प्रपोजल इसमेड रीड करेगा जो रीड नहीं करेगा उसको माता राही का बाप चड़ेगा चलो रीड करो साथ में वें द परसंट वूम दप्रपोजल इसमेड signifies his ascent there to a proposal is set to be accepted a proposal when accepted becomes a promise जिस बंदे या बंदी को मैंने offer किया है जब उसका मंजूरी आ जाए तो ओफर या फिर प्रपोजल accepted माना जाता है जैसे ही प्रपोजल एक्सेप्ट हो वो प्रॉमिस बन जाता है कि देखो यहां पर लास्ट पॉइंट प्रॉमिस बन जाता है ऑफर को जैसे ही एक्सेप्ट करें वो प्रॉमिस बन जाए एक बार ऑफर एक्सेप्ट हो गया क्या ओफरर अपना ओफर को विद्ड्रॉब कर सकता है एक्सेप्ट कर सकता है एक्जैंपल और किया बी को कि भाई मेरा कार खरीद को प्रॉमिस बीडिया हां जैसी भी हां बोलता है अब हम तुमको नहीं बेचिए क्या एक बोलना वालिड है वी हां बोल दिया है क्या एक बोलना वालिड है सिर्फ पीड कर जवाब जवाब आया इस जवाब देना है जो भी जवाब भी भेजो ताकि हमको पता चले तुम्हों क्या पड़िए समझ आए नहीं समझ आए जवाब आना इस जरू नहीं है क्या है क्या है क्या एक वालिड है यह कंटेंशिन वालिड है पाकी बच्चलों पर जवाब क्यों नहीं आ रहे है यह टानिया अन्टनिय। टाइटन वेल वालू देखो वी आप अल्रेडी स्टडीए लोग क्या है ना इसके एक वर्ट को पकड़के चलना पड़ता है क्या है देखो पॉइंट नमबर डी पॉइंट नमबर डी रहे हैं जब ओफरर रिवोप करें यहां पे ए बिपोर इंड और पिर आपको केंसेल करना है एक्सेट होने सेे पहले आपको रिवोप करना एगThen यहां पर accept हो गया फिर रिवोक कर रहे हैं अगर इस केस में भी हां नहीं बोलता इसके बाद कुछ नहीं किया जा सकता है इसको अगर हम याद कराने का कुछ आसा है तो मेरा ड्रॉइंग को गेस कर पाएगा तो रुको अभी बना नहीं है थीजिए वीचिंग सालों मत करने इसको अभी मत रहे हैं आख तो अगर रहे हैं अचिंग वह बता सकते हैं कैसी का ड्रॉइंग है प्तावतूं चाट ज़िए देखिए इसको अपन देशी वासा में बोलता है लड़ी ठीक है पुटते रहता है आधा गड़ता है ये ये चटाई पठाका है इसके अंदर क्या होता है पठाका के अंदर क्या हो इसको एक बार इसको में एक सेप्टेंस दे दे आग लगा दे उसके बाद तो चटाई पठाका फुटता शुरू हो जाएगा को रोक सकता है उस पुटता में चटाई पठाका को नहीं एक बार ऑफर किये और वह एक्सेप्ट कर लिया अब और रिवोक नहीं कर सकते अब हम चटाई पठाका को रोक नहीं सकते वो तो फुटके रहेगा ऑफर एक्सेप्ट हो गया काम तो हो कर रहे है काम नहीं होगा आ थो एक बारूत के लड़ी के लिए है वो सेम चीज एक्सेटन्स ऑपर के लिए है एक बर उफर एक्सेप्ट हो गया पूझ सब्सक्राइब कि इस चीज़ को याद रखना सब्सक्राइब एक्साम में हम लोग इसका चम्ति कैसे देंगे यह उपर टाइम आने की सब्सक्राइब कि इसको बताया नहीं था कि का क्या होगा प्रीट यह वाला कुश्चन जो है यह से लगोट जाट ने की इसके बाद जो चैप्टर होगा ना उसमें यह वाला कॉंसेट को अमनों कवर देंगे यह सारा चीज ऐसा बहुत सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि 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 मस्ट लाइन हम लोगों सिखाए आज एक सब्सक्राइब कि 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 जैसे कि एक्सेप्टेंस कैन बी गिवें उनली वाइद पॉसर्ट पॉपर इसके एक्सेप्टेंस कौन देगा भाई हम एक कार विशना चाहते हैं मानो रतिक रोशन और सल्मान खान हां बोलता है जैसे साउंड होके नहीं है बिल्कुल नहीं जिसको हम ओफर करेंगे वही हां बोलता है एक होता है जन्रल जिसमें कि पूरा पब्लिक को ओफर करते हैं कोई भी एक्सेप्टर है एक होता है स्पैसिफिक जिसमें किसी पर्टिकुलर इंसान को इस बारे में हम लोग उपर भी बात किया आगे फिर बात को फिर ओफर एक्सेप्टेंस कैंड बी एपसल्यूट एंड इंकॉलिक एक्सेप्टेंस कंडीशनल कोनच कभी भी साने का कंडीशनल एक्सिप्टेंस क्या होता है रहा है कि जब आगे वाला पाटी बदले में हमको फिर से ऑपर कर गहां है कि तीस रुबए वाला अलू को हम बोले पचीस में दो एक्सेप्टेंस है नहीं यह तो काउंटर ओपर एक्सेप्टेंस एंड कंडिशनल होता है को हमेशा होता है अन्कॉलिफाइड होता है मतलब बिना किसी कंडिशन का ऑफरर जो बोल रहा है एक्सेप्टर या फिर ऑफरी वो सारा बात को माद को कि फिर एक्सेप्टेंस ओफरर को बताना जरूरी है ऑफर का लुक्सीखेंगे ना ओफर मस्टी कम्यूनिकेटे टूदा अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हो ऑफरर को बताओ बंटी को बताओ कि बंटी भाइन कर फोन खरी देंगे अगर तुम हाँ बोल रहा है ऑफरर को बताना जरूरी है और कि अग्सेप्टेंश मसंदें प्रिस्ग्राइब मोल हमारे केस में वट्साप प्रणा चाहिए तो जैसे बोला गया है तरो ना क्यों करोगे क्यूं टेक्स्ट मेसेज करोगे अच्छा अगर में टाइम जैसे कि मानों हम बोल दिये कि आने वाला दो हफ्ता थे लिए इसके बाद कोई अगर आएगा तो उसको ऑफर ही नहीं अगर तुमको टाइम लिमिट दिया गया तो वह स्पेसिफाइड टाइम में करो नहीं तो अपना बुद्धी लागा हो रीजन एक साल के अंदर होता थो वो सुचता है लिए पांचों पॉइंट काहला एकसेप्टेंस जिसको ऑफर किये हैं जो ऑफर ही है वही बेस्ट एकसेप्टेंस अंकंडीशनल होता है एकसेप्टेंस और को बताना ज़रूवी है कि हाँ या ना जो भी दोबतातों जिस मोड मैं एकसेप्टेंस क्राइब किया गया है उसी मोड में वह होना चाहिए कि अगर हम भुले वाट्सैप में पर में पर पताना तो मेल पे जाट से लेटर से बताना तो लेटर सी सिक्स्थ मेर साइलेंसेज नौन इस बढ़ा भ्यानेंब चीज़ें ध्यान सब्सक्राइब बहुत ध्यान सब्सक्राइब मानू आई सेड कि तुम मेरा फोन को पचाश जाय में खरी तुमने हावी नहीं कहा तुमने ना भी नहीं यू रिमेंस साइलेंट एक्दम चुप्टी धरके बैठे हो क्या इस चुप्टी को हम एक्सिप्टेंस माल सकते हैं क्या हम बोल सकते हैं कि आगे वाला पाधी हा नहीं बोला है तो उसके शांती में हा है उसके साइलेंस में येस है नहीं नहीं माल सकते हैं मेर साइलेंस इस न कि मेर साइलेंस इस नॉट एक्सेप्ट जैसे अभी अगर यही डॉप मनों मूवी में ला ठीक है जैसे मूवी में दिखाता अरीन पारेज हो लड़का गया लड़की को देखने के लिए लड़का से पुछा क्या शादी करना है वह अपर को एक्सेप्ट किया हां लड़की से कुछा शादी करना है लड़की उठी भाग के अंदर चलिए रूम में फिर सब हसने लगता है उसका हाँ है उसका हाँ है अरे भाई मेर साइलेंस इस नॉट एक्सेप्टेंस वह उटके भागी है वह शान्त है इसका यह मतलब नहीं कि वह एक्सेप्टेंस है इट कैनोट द अच्छा ऐसा हो सकता है कि उसके प्रीविस कंडक्त में उसने इंडिकेट किया था कि अगर वो चुप है मतब एक्सेप्टेंस एक्सेप्टेंस ओर एक्जामबल हम मानों पेरेसे डीलि करते रहता है कि हम तेरे से डील करते रहते हैं मानों उनलों का ऐसी ट्रीडिंग चलते रहते हैं एक हम तुम को रिटेलर है तुम रिटेलर है एक हम जब भी एक पूटो भेजते वाट्सेप पे तुम्हारा एक थम्जा बात है उसका मतलब है येस हमेशा से कि इस पर भी वह हुआ का फोटो भेजे तुम्हारा फोन आता भाई हम हां कहां बोले तो हम क्या बोलेंगे भाई पिछले चैट्स को देख जब तुमको जब तुम हमको थमसा भीजा है तब हम माने हैं कॉंट्रेट एक्सेप्टेड है और हम क्या अलग था भाई तेरा थमसा मतलब एक्सेप्टेंथ हमको समझ में आने लगा है हम यह इंप्लाइ भिए हैं घेक है तो उसके प्रीविएस है समझ में आ एकि उसका साइलेंड्स इपणिस नहीं मान सकते हैं। क्लिएभर हुआ है तो यह robbed दो बच्चों के जहाग आया है कि अगर हम किसी को कि भाई मेरा खरीद और वह चुप है तो उसके चुप़ी को हम acceptance नहीं माल सकते हैं उसके silence को हम एक्सेप्टेंस नहीं माल सकते हैं ऐसा कभी कभी होता है कुछ लोगों को ज्यादा बुलने का आदती है उसके प्रीवियस कंड़क्ट को देखकर उसके हिस्ट्री को देखकर हमको यही समझ में आया कि अगर यह बनता चुप है मतलब यहां बोलता है हर बार हर बार हम उसको बोलते है भाई कीबोड लेगा वह चुप है हाथ आगे बढ़ाया हम समझ जाते हैं लेता है वो ले लेता है मतलब एक्सेप्टेंश हो गया वह चुप रहता हूं कुछ नहीं बोलता है उसका कंड़क्टी ऐसा है अगर वो ना बुरना चाहिए तो वो पुझख के बुलेगा नहीं लेंगी अगर वो चुप है मतलब वो लेगा तिसे जृष अगर बंदा ऐसा ही करता है वो बताता है कि अगर हम चुप रहेंगे तो एक्सेप्टेंस मनना आगे से बोल रहा है कि हम चुप रहेंगे मतलब हाँ है उस केस में मेर्ट सालेंज किल गया ऑफर खतम हो गया और ऑफरी बार में एक्सेप्ट कर रहा है तो जस्मी पाइदा ही नहीं आपको एक्सेप्ट करने के लिए ऑफर होना जरूरी है हम तुमको गाड़ी बेचेंगे पाच लाग यह उफर खतम हो गया तुम बोल रही हो ठीक है दे और प्रिजनेबल टाइंब पार हो है क्लियर हुआ सब को यह कॉन से भीयो करो को डाउट फिर भी पूछो तो प्रिटी को ट्रियर है स्मी पूपिए रहे को खियर है आईश होट के रहे आलों को खियर है धंबी रहे अंचुब एक्सेप्तेंस में भी एक्स्प्रेस या फिर इम्प्लाइट हम एक्स्प्रेस एक्स्प्रेस का मतलब क्या हूँ इन वर्ट बोल में या तो हम लिखकर बोले वर्ड में अलब लिखकर बताएं रिटेंग या फिर औरल कैसा भी हो एक्सेप्टेंस हो सकता है या फिर भाई कंड़क फॉर एक्जांपल आया आज कियो क्या तुम आज क्या तुम मेरे साथ प्रिकेट खेलोगे एंड तुम ट्रिकेट करकेट पहन के आगए हो हेलमेट लगा के आगए हो अब वेट करेंगे कि तुम हां बोले पेपर में लिखकर दे नहीं यह समझ आ आज करो कि आगे वालों को समझ में आए कि आप एक्सप्रेस इंप्रेस चाहे तो लिख कर या फिर बोलकर बताओ या फिर ऐसा कुछ करो कि आगे वालों को समझ में आए कि आप एक्सेट कर नहीं हुए पॉइंट नमबर एट एक्सेप्टेंस कैन नॉट प्रिसीड अनॉट देर अनॉटर मेड बाइदा इंटेंड ओफरी विटाउट देर नॉटर नॉटर अनॉटर अस बीमेड तो हिम can not be deemed as an acceptance simple line में simple line में पहले offer होगा उसके बाद acceptance होगा तब ना contract बनेगा ऐसा नहीं हो सकता कि पहले acceptance हो और फिर offer acceptance cannot precede an offer acceptance cannot be before an offer एक offer से पहले acceptance नहीं हो सकता है ठीक है एक ओफर से पहले acceptance नहीं हो सब्सक्राइब एक बच्चा है इस इस में भाईया 11-12 तो हम आपी से पढ़े हैं भाई मैंने offer किया जो तुम accept कर रहे हो नहीं ना offer cannot precede an acceptance पहले हम offer करेंगे फिर तुम accept कुल्टा नहीं हो सब्सक्राइब एक बार को ओफर को तुम reject कर रहे हो मानों ए ओफर किया बी कि हम अपना घर को एक लाख में बेचेंगे बी बोला भाई असी अजार में बेच तो एक लाख वाल ओफर तो reject हो गिया हाँ बी बोल रहा है भाई एक लाख में बेच दे चलेगा एक लाख में बेच दे खट ऐसे थोड़ी होता है यह काउंटर ओफर हुआ था जैसे काउंटर ओफर हुआ ओरिजिनल ओपर खतम सबसे पहले ए बोला बी को मेरा घर एक लाख दोड़ के बोला भाई भाई एक लाख में देना एक लाख में देना ए क्या बोलेगा जब तुम काउंटर ओफर किया असी हजार का तभी एक लाख वाला कॉंट्राक्ट कैंसल हो गया था तब ही काउंटर आफर करते ही ओरिजिनल इक लिगोंटर आफररस में यंदा काउंटर ओफर रुड़ कंसल ही तुम्हें एक वो एक्वूंटर ओफर की आए हैeken लाख में बेचेगा अरे एक लाख वाला concept cancel जब तो मस्ती हजार का offer किया तो cancel अब तो उतना भी भी नहीं बेचेगा यह चीज बोल सकता है एक बार offer reject होता है तो reject खतम अब नया contract करना है तो करो वह offer तो क्या यह concept तुम्हों को clear है पटाफट अभी आज का class अंदों यहाँ पर खतम करते हैं लेकर आज हम जो कुछ भी पढ़ते हैं अभी उसको रिवाइस करना बड़ा important बहुत important I have already sent you the PDF फिर से पर्वेज दो याद से रिवाइस करना कोई डाउट है inbox करना भया डाउट है है चाहिए I will help you out no issue but please revise today's class इस class को record करके हम यूट्यूब पे डाल कोई दिक्कत हो वहाँ से भी तुम लोग reference लेस करते हैं नेक्स्ट व्लॉग क्लास होगा टाटा बैटा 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 बैटा